ग्राम कवजिर रायत का मैंने 10-4-2015 को सीसी रोट को लेकर एक मुद्दा वीडियो बनाया था यहां रोट को लेकर क्या समस्य है दीदी बताईए दीदी हमको बहुत परिशानी है पानी को जाते है तो कीचड में चलना पड़ता है और हमारे साथ साथ बच्चों को भी और गाओं के मवेशियों को भी कीचड में जाना पड़ता है इस समस्या को लेकर आप पंचायत में बात किये हैं? बात तो किये हैं ग्राम सभा में लेकिन कोई सुनता ही नहीं है अभी वर्दमान में कोई प्रयास किये हैं आप लो अभी अभी तो जो नया बना है सिर्फ पंच सरोजवाई परस्ते उसी को ग्राम सभा में बोले हैं तो करवाएंगे करके तो बोले हैं अब देखते हैं करवाते ही की नहीं और 24-8-2015 को यहां पर बदला हुआ अब यहां के बावन परिवारों को कीचड से मुक्ती मिली आपके यहां जो कीचड होता था वो कैसे बदलावाया है बताएंगे दिदी यहां बहुत परिशानी थी हमारे यहां कीचड में आना जाना करती है पानी को जाने के लिए भी परिशानी बहुत थी इसके बाद सरपंच को बुलाएं फिन गराम सभा में बात करवा है फिर यहां कंक्रीट के बात करवा है अब आपको कैसा लग रहा है जब यह कंक्रीट काम हुआ है तो हमको बहुत अच्छा लग रहा है क्योंकि हमको कीज़ड में रहना नहीं पाते हैं मेरा मानना है कि अगर गाउं के लोग संग्ठित होकर ग्राम सभा में जाते हैं और अपनी बात रखते हैं और प्रस्ताव पारित कराते हैं तो बदलाव में देरी नहीं होती मैं सरोच परस्ते, ग्राम कवजिर रहियत, विकाश खंड सहपुरा, जिला डिन डौरी, मदप्रदेश से, इंडिया अनहर्ट के लिए